गुड आफ्टरनून बच्चों। This is Santosh Srivastava before you from Super 60 Education Hub. Okay, let's begin the second part of our active and passive voice. तो आज ACTIVE और PASSIVE VOICE का सेकेंड पार्ट हम स्टार्ट करते हैं। जो पहला पार्ट है वो तो आप सारे बच्चों ने पढ़ लिया है, जिसमें मैंने आपको असर्टिव यानी डिक्लेरेटिव सेंटेंस से संबंधित जो डिफिकल्टीज आती हैं आपके सामने, उनको मैंने सॉल्यूशन देने की कोशिश की थी। इस पार्ट में हम क्या सीखेंगे, जो सेंटेंसेस INTERROGATIVE होते हैं या IMPERATIVE होते हैं उनको किस तरीके से हम PASSIVE में कन्वर्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम समझते होंगे कि एक INTERROGATIVE सेंटेंस जो होता है वो डब्ल्यू एस से शुरू होता है, होता है डब्ल्यू एस से शुरू होता है और किससे शुरू होता है, हेल्पिंग वर्ब से शुरू होता है। तो आज जो हम तैयारी करेंगे, जो प्रिपरेशन करेंगे, वो इन्हीं दोनों से शुरुआत करेंगे। तो सबसे पहले जो हम स्टार्ट करेंगे वो डब्ल्यू एस से जो वाक्य शुरू होते हैं उन्हें देखते हैं। मान लीजिए कोई सेंटेंस हमको दिया गया और वो सेंटेंस है हु से, हु हैज कॉल्ड मी, है ना। ये सेंटेंस हमको क्या कर दिया गया, आपको इसे PASSIVE में कन्वर्ट करने के लिए दे दिया गया। तो जैसे कोई सेंटेंस आप हु से शुरू करें ना, हु से ACTIVE VOICE में देखें तो आप तुरंत समझ जाएँ कि ACTIVE VOICE का सब्जेक्ट होता है। तो PASSIVE का क्या बन जाएगा, ऑब्जेक्ट। तो ऑब्जेक्ट के पहले यहीं पे क्या कर लेते हैं हम, बाई लगा लेते हैं और इसे हुम में कन्वर्ट कर लेते हैं, बाई हुम। और एक चीज का ध्यान रखना है कि हमारा बाई हुम के बाद नया सब्जेक्ट क्या आएगा, सब्जेक्ट क्या बन जाएगा, ये जो ऑब्जेक्ट था आपका तो क्या बन जाएगा यहाँ पे, आई बन जाएगा, है ना। तो आपको हेल्पिंग वर्ब याद करते समय, लेते समय इस आई के अनुसार अब चलना होगा। तो आई के अनुसार हैज बीन क्या किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, हैव में कन्वर्ट हो जाएगा। और INTERROGATIVE में हमेशा दूसरी हेल्पिंग वर्ब को सब्जेक्ट के बाद रखते हैं। तो यहाँ आ गया बीन और फिर वर्ब की क्या आ जाएगी आपकी थर्ड फॉर्म, बाई तो आपने यहाँ लिया हुआ है। तो इस तरीके से आप हु वाले वाक्य जो बहुत अधिक एग्जाम्स में दिए जाते हैं ये आपके यहाँ कर सकते हैं। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, हम देखते हैं। जैसे हमने कहा who will do this work, है ना। अब तो आप थोड़ा बहुत समझ गए होंगे। सबसे पहले हु को किसमें बदल लें हम, बाई हुम में। और चूँकि मॉडल पर सब्जेक्ट का कोई फर्क नहीं पड़ता है तो यहाँ ले लेते हैं विल। हमारा नया सब्जेक्ट क्या आ जाएगा, दिस वर्क, जो ऑब्जेक्ट था वो यहाँ सब्जेक्ट बन जाएगा, दिस वर्क। और आपने याद कर लिया होगा किसी भी मॉडल के साथ हम क्या जोड़ते हैं PASSIVE VOICE में, बी जोड़ लेते हैं। तो दूसरी हेल्पिंग वर्ब को सब्जेक्ट के बात कर लिया हमने। तो by whom will this work be और वर्ब की थर्ड फॉर्म हो गया। देखिए PASSIVE VOICE आपका। चलिए एक और सेंटेंस देख लेते हैं ताकि आप और बेहतर कर सकते हैं।
किसी ने कहा हु शुड रीड बुक्स, है ना? आप तो कर लेंगे ज्यादातर बच्चे आप में से। सबसे पहले हु को हमने किसमें चेंज कर लिया? बाई हुम में। और मॉडल पे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा सब्जेक्ट का, तो उतार लेते हैं शुड. हमारा नया सब्जेक्ट क्या आ जाएगा? बुक्स आ जाएगा ना। तो बाई हुम शुड बुक्स, और क्या जोड़ेंगे मॉडल के बाद, याद हो गया? बी, और वर्ब की हमेशा थर्ड फॉर्म, तो लिखेंगे रीड और बोलेंगे रेड। सभी बच्चों को समझ में आ गया होगा जो हु से बने हुए सेंटेंसेस होते हैं। तो चलिए ये सेंटेंस मैं लिख रहा हूं, इसे अपने से करके आप दिखाइएगा तो आप और बेहतर कर लेंगे। जैसे किसी ने कहा who can write this letter. सोचे सोचे बच्चों क्या कर सकते हैं आप, अपने मन में सोचें कि सबसे पहले क्या लेंगे आप, क्या लेंगे सबसे पहले? बाई हुम। फिर क्या लेंगे? मॉडल पे किसी भी सब्जेक्ट का कोई फर्क नहीं पड़ता है तो हमने उतार लिया कैन, और फिर नया सब्जेक्ट हमारा क्या हो जाएगा? दिस लेटर, जो यहाँ ऑब्जेक्ट था, तो क्या ले लिया हमने? दिस लेटर हो गया ना। और क्या जोड़ेंगे मॉडल के बाद? बी, और वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो क्या हो जाएगा? रिटन। आई होप आपने इसे तैयार कर लिया होगा, जो सेंटेंस हु से शुरू होता हो वो, ठीक है। चले, अगर आपको दिक्कत होगी फिर से इस वीडियो को देखेंगे तो आप बेहतर कर सकेंगे। अब कोई ऐसा सेंटेंस हम लेते हैं जो हुम से शुरू होता है। किससे शुरू होता? हुम से। जैसे किसी ने कहा whom do you like most, तो आप में से सारे बच्चों को पता होगा कि जो हुम होता है वो एक ऑब्जेक्टिव केस में होता है, यानी यहाँ पर हुम क्या है? ऑब्जेक्ट। तो अगर ये ACTIVE VOICE में ऑब्जेक्ट है तो PASSIVE VOICE का क्या बन जाएगा? ये सब्जेक्ट बन जाएगा। तो हुम का सब्जेक्टिव केस क्या हो जाएगा? हु हो जाएगा। और जब ये सब्जेक्ट हो गया ना, तो आप सीधे इसी तरह हेल्पिंग वर्ब, मेन वर्ब और नए ऑब्जेक्ट को जोड़ लीजिए आप। तो ये प्रेजेंट इंडेफिनिट है, तो हु के साथ क्या हो जाएगा? ये कंटिन्यूअस की इज आ जाएगी, हु इज, और फिर आपकी वर्ब की थर्ड फॉर्म आ जाएगी, हु इज लाइक्ड। फिर वर्ब के बाद क्या आ जाएगा? एक मिनट बच्चों, मोस्ट भी है ना, तो यहीं पे हम वर्ब के साथ मोस्ट लेते हैं, हु इज लाइक्ड मोस्ट। और ये आपका जो यहाँ पे सब्जेक्ट था, अब क्या बन जाएगा वो? ऑब्जेक्ट बाई यू हो जाएगा। अगर आपने कम समझा हो, चलिए हम एक और सेंटेंस ले लेते हैं, whom will you punish, ठीक है, whom will you punish। तो सबसे पहले, सॉरी whom है ना, whom, तो सबसे पहले whom को हमने किसमें बदल लिया? सब्जेक्ट बना लिया। अब ये सब्जेक्ट हो गया। जब सब्जेक्ट हो गया तो हेल्पिंग वर्ब मेन वर्ब का क्रम आएगा, तो who will हो गया, क्या जोड़ेंगे? बी वर्ब की थर्ड फॉर्म, punished by, और जो सब्जेक्ट था वो आपका ऑब्जेक्ट बन जाएगा। ठीक है, एक और वाक्य देख लेते हैं अगर आप कम समझ पाए हो। हुम हैव यू कॉल्ड, तुमने किसको बुलाया है? तो सबसे पहले हुम को क्या बना लिया हमने? हु बना लिया, और हु के अनुसार हु अब सब्जेक्ट हो गया ना, तो सीधे हेल्पिंग वर्ब मेन वर्ब से बढ़ जाइए, तो हु के साथ हैज ले लेते हैं। पैसे में क्या जोड़ेंगे? बीन, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म कॉल्ड, और आपका जो सब्जेक्ट था वो क्या बन जाएगा? ऑब्जेक्ट बन जाएगा। आई बिलीव आपने समझ लिया होगा जो सेंटेंसेस हु या हुम से शुरू होते हैं। ठीक है, कभी-कभी सेंटेंसेस आपके व्हाट से दे दिए जाते हैं। किससे? व्हाट से। जैसे व्हाट आर यू डूइंग. मैंने बहुत सारे बच्चों को INTERROGATIVE में फंसते हुए देखा है कि एक सॉल्यूशन हो सकता है आप सारे बच्चों के लिए कि आप कर सकते हैं। चलें, तो व्हाट आर यू डूइंग, जब आप व्हाट से करते हैं ना, तो जैसे आपने देखा व्हाट के बाद और है, फिर एक प्रोनाउन या नाउन है, फिर वर्ब है, तो आप समझ जाएँ कि व्हाट यहाँ पे क्या है आपका ऑब्जेक्ट है। अगर ये ACTIVE VOICE का ऑब्जेक्ट है ना, तो फिर PASSIVE का क्या बन जाएगा? ये सब्जेक्ट बन जाएगा, व्हाट। और जैसे ही सब्जेक्ट बना तो कॉमन सेंस यूज करिए, अब इसी के बाद हेल्पिंग वर्ब मेन वर्ब, फिर आपका नया ऑब्जेक्ट आ जाएगा। तो व्हाट इज और कंटिन्यूअस में क्या जोड़ते हैं, याद है ना, व्हाट इज बीइंग, वर्ब की थर्ड फॉर्म, डन बाई, और नया ऑब्जेक्ट आपका यू हो जाएगा। समझ में आ रहा होगा सभी बच्चों को। चलिए नाइन्थ एक और देख लेते हैं। व्हाट विल दे बाय, वो क्या खरीदेंगे? तो अब समझ गए होंगे। यहाँ भी देखिए हेल्पिंग वर्ब के बाद क्या है, नाउन या प्रोनाउन है, फिर वर्ब है। इसका मतलब व्हाट यहाँ पे क्या है, ऑब्जेक्ट। जब भी एक डब्ल्यू एच के बाद, यानी व्हाट हुआ, विच हुआ और हुम हुआ, अगर इसके बाद हेल्पिंग वर्ब है, फिर कोई नाउन या प्रोनाउन है, फिर मेन वर्ब है, तो तुरंत समझ जाएँ वो वहाँ पे किसका काम कर रहे हैं, ऑब्जेक्ट का। कौन कौन से शब्द, व्हाट, हुम और विच। ठीक है, तो यहाँ ऑब्जेक्ट है तो PASSIVE का क्या बन जाएगा, ये सब्जेक्ट बन जाएगा। तो हमने ले लिया व्हाट। अब तो सीधे हेल्पिंग वर्ब मेन वर्ब, चूँकि सब्जेक्ट हो गया तो सब्जेक्ट के बाद क्या लेते हैं हम, हेल्पिंग वर्ब मेन वर्ब लेते हैं। तो व्हाट विल बी और वर्ब की थर्ड फॉर्म आपकी हो जाएगी बॉट बाई, और दे का क्या हो जाएगा, देम हो जाएगा। ठीक है, समझ में आया होगा। अगर दिक्कतें होंगी तो आप इस वीडियो को फिर से रिवर्स करके देखेंगे तो आप बेहतर कर सकते हैं बच्चों। तैयार जरूर कर लीजिएगा, करना तो पड़ेगा ही आप। चलिए एक एग्जाम्पल हम किसका ले लेते हैं, विच का। देखिएगा अच्छा लगेगा आपको। Which boy will read this book. तो ध्यान से देखिए कि बच्चों जो अभी मैं बात कर रहा, डब्ल्यू एच के बाद क्या है? हेल्पिंग वर्ब है, फिर सीधे मेन वर्ब है। ध्यान देखें, डब्ल्यू एच के बाद हेल्पिंग वर्ब है, फिर सीधे मेन वर्ब है। लेकिन यहाँ देखें ऊपर डब्ल्यू एच के बाद यानी व्हाट, विच या होम के बाद हेल्पिंग वर्ब है, फिर यहाँ प्रोनाउन आ गया। तो जब भी डब्ल्यू एच के बाद हेल्पिंग वर्ब, फिर नाउन या प्रोनाउन आए, फिर कोई वर्ब आए, तो वहाँ पे वो व्हाट, विच या होम जो है ऑब्जेक्ट की तरह काम करता है। लेकिन जब भी डब्ल्यू एच के बाद हेल्पिंग वर्ब प्लस सीधे मेन वर्ब आ जाए तो आप तुरंत समझ जाएँ वो डब्ल्यू एच है वो खुद वहाँ सब्जेक्ट का काम करता है। तो अगर ये एक्टिव में सब्जेक्ट है तो पैसिव में क्या बन जाएगा? ऑब्जेक्ट। तो डब्ल्यू एच के पहले हम क्या ले लेते हैं? बाई ले लिया ना, बाई विच बॉय। अब तो ये ऑब्जेक्ट हो गया, हमें नया सब्जेक्ट चाहिए। नया सब्जेक्ट क्या होगा? बुक। तो यहाँ लिख लिया दिस बुक. अरे ये तो मॉडल है, कभी चेंज नहीं होगा विल, और आपको याद हो गया होगा यहाँ क्या जुड़ेगा, बी, और वर्ब की थर्ड फॉर्म हो जाए। फिर से एक वाक्य देखते हैं, तो ज्यादातर समझ ले रहे होंगे आप। जैसे हमने कहा which story do you like, क्या आपको लगता है बच्चों ऐसा कि यहाँ पे आप उस तरह कर सकते हैं जैसे ऊपर कर पा रहे थे? नहीं। क्यों? क्योंकि यहाँ देखिए डब्ल्यू एच है, फिर हेल्पिंग वर्ब है, फिर प्रोनाउन आ गया, फिर वर्ब है। इसका मतलब यहाँ पे विच बॉय, विच स्टोरी क्या है आपका, क्या है? ऑब्जेक्ट है। अगर ये ऑब्जेक्ट है तो Passive Voice का क्या बनेगा? ये कोशिश करें सोचने की, Passive Voice का ये सब्जेक्ट बन जाएगा। और अगर ये Passive Voice का सब्जेक्ट बनेगा तो हमने लिख लिया यहाँ पे विच स्टोरी हो गया। फिर सीधे इसके बाद क्या आ जाएगा? हेल्पिंग वर्ब, मेन वर्ब आ जाएगा। तो विच स्टोरी और डू का क्या हो जाएगा? इज, वर्ब की थर्ड फॉर्म, लाइक्ड बाई, और जो सब्जेक्ट था वो क्या बन जाएगा? ऑब्जेक्ट। मुझे आशा ही नहीं, विश्वास है कि ज्यादातर जो बच्चे हैं आप में उन्होंने क्या कर लिया होगा, इसे समझ लिया होगा। और अगर आपने समझ लिया है तो जरूर जरूर से बच्चों इंस्पिरेशन के लिए यानी मोटिवेशन के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आपने अब तक नहीं किया है। और अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया है तो इस वीडियो को अधिक से अधिक क्या कर दें, शेयर कर दें, ताकि और भी बच्चे इससे लाभ उठा सकें। ठीक है, चलें और आगे देखते हैं कुछ और sentences डब्ल्यू एच से जो बनते हैं। क्या विच वाले sentences आपके क्लियर हो गए? फिर से देख लें, एक वाक्य अपने से बना के देखें आप। Which school will teach them. आप समझ गए होंगे ना कि जब भी डब्ल्यू एच के बाद helping verb plus main verb आ जाए तो वो डब्ल्यू एच वहाँ क्या करता है, सब्जेक्ट की तरह काम करता है। तो अगर ये ACTIVE VOICE का सब्जेक्ट है, इसका मतलब PASSIVE VOICE का क्या हो जाएगा, ये ऑब्जेक्ट बन जाएगा। तो हम क्या लिख लेंगे यहाँ पे, बाई विच स्कूल, और मॉडल तो कभी नहीं चेंज होता है तो लिख लेते हैं। अगर कोई और चीज होती, डू बी है होता तो आप सब्जेक्ट अनुसार चेंज करते। हमारा नया सब्जेक्ट क्या आ जाएगा, देम का क्या बन जाएगा, दे, और क्या जोड़ेंगे, बी, और वर्ब की थर्ड फॉर्म ले लेंगे। By which school will they be taught हो जाएगा। चलिए इसी में एक और सेंटेंस कर लेते हैं, which city will you visit, है ना। तो अब फिर से देख लें आप, यहाँ डब्ल्यू एच है, हेल्पिंग वर्ब है, लेकिन फिर से प्रोनाउन आ गया, फिर मेन वर्ब है, यानी यहाँ पे विच सिटी क्या है आपका, समझ में आ गया होगा, यहाँ विच सिटी आपका ऑब्जेक्ट है। अगर ये एक्टिव का ऑब्जेक्ट है तो पैसिव का क्या बन जाएगा, सब्जेक्ट बन जाएगा। तो क्या हो गया, विच सिटी, और सब्जेक्ट है तो सीधे बढ़ जाइए, कुछ नहीं करना है, will be visited by you हो जाएगा। अब आपने ये हु, हुम, व्हाट और विच वाले sentences क्या कर लिए होंगे, ज्यादातर समझ लिए होंगे। अगर आपको दिक्कतें होंगी ना, फिर से आप देखेंगे इस रिवर्स करके तो आप निश्चित ही बेहतर कर सकेंगे। चलिए कुछ और sentences देखते हैं जो हमें एडवर्ब जो होते हैं, व्हेन हुआ, वाई हुआ, वेयर हुआ, हाउ हुआ, इनसे शुरू होते हैं। तो एक चीज आपने अब नोट कर ली होगी क्या, कि अगर व्हाट है, हु है और विच है, अभी देखिए आपके काम आएगा बच्चों, हर बच्चे के काम आएगा। व्हाट है, हु है, विच है, प्लस इसके बाद क्या है, हेल्पिंग वर्ब है और फिर मेन वर्ब है। तो आप समझ सकते हैं ये व्हाट, हु या विच यहाँ क्या हो जाता है, सब्जेक्ट। क्लियर हो जाएगा अब आपको, यानी यह सब्जेक्ट का काम करता है। लेकिन अगर व्हाट है, हुम है और विच है, इनके बाद आपने हेल्पिंग वर्ब ली और फिर कोई नाउन या प्रोनाउन लिया और फिर आपने मेन वर्ब ली, तो आप समझ सकते हैं यहाँ पे व्हाट, हुम और विच जो हैं वो क्या माने जाते हैं, ऑब्जेक्ट। इस हिसाब से जब आप पैसिव बनाएँगे तो आपको पता रहेगा कि अगर ये एक्टिव का सब्जेक्ट है तो पैसिव का ऑब्जेक्ट बन जाएगा, और अगर ये एक्टिव का ऑब्जेक्ट है स्ट्रक्चर में तो पैसिव का सब्जेक्ट बन जाएगा। इसलिए मैंने कहा ये जरूर तैयार कर लीजिए।
चलिए अब कुछ और स्ट्रक्चर्स देखते हैं जो हमारे एग्जाम्स में हमारे काम आ सकते हैं। ये स्ट्रक्चर्स क्या हो सकते हैं, ऐसे देखते हैं बच्चों। जैसे बहुत सारे सेंटेंसेस आपके एडवर्ब से शुरू होते हैं, जैसे वाई हुआ, why do you call them. जैसे आपने वाई देखा, वेयर देखा, हाउ देखा और व्हेन देखा, तो आप ये तुरंत समझ जाएँ कि जनरली क्या होते हैं, एडवर्ब्स होते हैं। अकेले ये एडवर्ब्स होते हैं। अगर ये एडवर्ब है ना तो आप इन्हें जहाँ हैं उतार दें। और आपको पता है आपका सब्जेक्ट यू है और आपका ऑब्जेक्ट देम है, तो नया ऑब्जेक्ट क्या लेंगे आप, दे लेंगे ना। और यहाँ डू है तो यहाँ क्या हो जाएगा, कंटिन्यूअस में आर हो जाएगा, वाई आर दे हो गया। वर्ब के थर्ड फॉर्म ले लें, कॉल्ड बाई ले लें, और जो आप सब्जेक्ट था वो क्या बन जाएगा, ऑब्जेक्ट बन जाएगा, यू हो जाएगा। ठीक है, एक और सेंटेंस देखते हैं, where are you calling them ले लिया आपने। ठीक है, अब जैसे आपने वेयर देखा ना, कब, क्यों, कैसे, कहाँ, कितना, कितनी बार का जो जवाब होता है वो एडवर्ब होता है। तो ये एडवर्ब है, एडवर्ब को क्या कर लिया आपने, उतार लिया, वेयर लिया। नया सब्जेक्ट क्या आना है आपका, देम का क्या आ जाना है, दे आ जाना है। दे के अनुसार हेल्पिंग वर्ब लेंगे तो इसके साथ भी आर रहेगा ना, और क्या जुड़ जाएगा यहाँ पे, बीइंग हो जाएगा ना, तो जाएगा वेयर आर दे बीइंग और वर्ब की थर्ड फॉर्म कॉल्ड, फिर क्या लेंगे बाई, और नया ऑब्जेक्ट आपका क्या हो जाएगा, यू हो जाएगा, है ना। अगर आपने कम समझा हो तो एक और सेंटेंस देख लेते हैं, when will you cook meal, है ना। तो व्हेन भी वही है ना, कब का जवाब है तो एडवर्ब है, तो इसे हमने क्या कर लिया, उतार लिया। मॉडल है ना, तो मॉडल तो मॉडल ही रहेगी, विल हो गया। और नया सब्जेक्ट हमें क्या मिलना है, मील मिलना है। व्हेन विल मील, और क्या जोड़ेंगे, बी और वर्ब की थर्ड फॉर्म कुक्ड बाई, और आपको पता है अब याद हो गया होगा क्या हो जाएगा, यू हो जाएगा। इस तरीके से चाहे सेंटेंस हु से हो, चाहे व्हेन से हो, चाहे व्हाट से हो, चाहे विच से हो, आप आराम से कर सकते हैं। अगर आपको अभी भी दिक्कतें हो, आप इस वीडियो को शुरू से फिर से देखेंगे, फिर अपने से करने की कोशिश करेंगे, तो निश्चित ही वो सेंटेंस आप कर लेंगे जो सेंटेंस कभी आपके लिए क्या रहा होगा, कठिन रहा होगा। ठीक है, अब हम एक और चीज देखते हैं कि क्या अब अगर हम डब्ल्यू एच वाले वाक्यों का पैसिव बना सकते हैं तो क्या हम जो सेंटेंस हमारे हेल्पिंग वर्ब से शुरू होते हैं क्या वो भी बना सकते हैं? बिल्कुल। एक और चीज मैं कहना चाहूँगा बच्चों, जैसे मान लीजिए आपको एग्जाम में इस तरह कोई सेंटेंस दे दिया गया, चलिए हम करके दिखाते हैं।
How can you do this work. तो एग्जाम में बनाना तो है नहीं आपको, एग्जाम में तो आपको चारों दिए गए ऑप्शंस में से छांटना है। तो जहां पर भी कैन और बी का कॉम्बिनेशन रहेगा वही आपका क्या होगा, आंसर होगा। पहली चीज। दूसरा, आप ये ध्यान रखिएगा, डब्ल्यू एच के बाद सीधे आप सब्जेक्ट नहीं, एग्जाम में आपको ऑप्शन में ऐसे दिया जा सकता है हाउ यू, एक मिनट, हाउ दिस वर्क, एक मिनट बस, एक मिनट देखें, एग्जाम में आपको ऐसे दिया जा सकता है, how this work can be done by you, कभी नहीं हो सकता बच्चों। आपको ध्यान रखना होगा कि यहां हाउ के बाद हेल्पिंग वर्ब है ना, तो आपका आंसर में भी हर हाल में इसके बाद हेल्पिंग वर्ब आएगा। तो हाउ और कैन लिया, फिर सब्जेक्ट आपका आ जाएगा ना दिस वर्क, और तब भी आएगा, और तब वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी आपकी ऐसे। तब आप ये कंक्लूजन निकाल लेंगे कि हमारे डब्ल्यू एच के बाद पहले हेल्पिंग वर्ब आया, फिर सब्जेक्ट आया, फिर बी आया। ये चीज अगर आप स्ट्रक्चर याद रखेंगे तो आप कर सकते हैं। जब भी हाउ से, व्हेन से, वाई से और वेयर से वाक्य शुरू होगा तो हर हाल में इसके बाद अगर हेल्पिंग वर्ब है तो पैसिव में भी इनके तुरंत बाद क्या आएगा, हेल्पिंग वर्ब आएगा। ठीक है, अब हम ऐसे सेंटेंसेस देखते हैं बच्चों जो सेंटेंसेस हेल्पिंग वर्ब से शुरू होते हैं और उन्हें हम कैसे बनाते हैं देखते हैं, और बिल्कुल तैयार कर सकते हैं। Where there is the will there is the way. जैसे किसी ने कहा डू यू रीड बुक्स। आपको अगर समय बचाना है ना तो आप तुरंत समझ जाएं कि इस डू के स्थान पे पैसिव में इज एम आर में से शुरू में ही कोई आएगा बच्चों, हर हाल में कहा आएगा, इज एम आर में से कोई एक शुरू में आएगा। इज एम आर किसके आ, किस पर आधारित होगा, बुक्स पर। बुक्स प्लूरल है ना, तो क्या आ जाएगा, नया सब्जेक्ट क्या बन जाएगा आपका, बुक्स। फिर वर्ब की क्या हो जाएगी, third form, read, are books read by you हो जाए। बिल्कुल आसान। और एक वाक्य देख लेते हैं, कहीं किसी ने कहा विल यू बीट देम, तो आप समझ सकते हैं जैसे विल आपने वाक्य के आरंभ में देखा ना हेल्पिंग वर्ब है, तो भूल मत करिएगा, हर हाल में सब्जेक्ट के आधार पे विल या शैल ही आधार वो पहले आएगा आपका, फिर आपका सब्जेक्ट क्या बन जाएगा, दे बन जाएगा। क्या जोड़ेंगे, बी और वर्ब की third form, will they be beaten हो जाएगा, बीटन बाय यू हो जाएगा। कितना आसान है। एक और वाक्य देख लेते हैं, किसी ने कहा हैव यू called her. तो समझ गए होंगे, जब भी आएगा वाक्य के आरंभ में हैज हैव आएगा और सब्जेक्ट के बाद बीन आएगा। ये क्लूज हैं जिसके द्वारा आप कर सकते हैं। तुम्हारा नया सब्जेक्ट क्या है? हर, यानी यहाँ क्या आ जाएगा? हैज आ जाएगा। यहाँ पे शी आ गया ना, समझ रहे होंगे, हैज शी, और क्या जोड़ देंगे आप? बीन, और बाकी वही है, कॉल्ड बाई यू हो जाएगा। ठीक है, इस तरह से आप एक INTERROGATIVE सेंटेंस जो चाहे हु से शुरू होता हो, होम से शुरू होता हो, व्हाट से शुरू होता हो, वाई से शुरू होता हो, व्हेन से शुरू होता हो, वेयर से शुरू होता हो, और भी व्हाट विच से शुरू होता हो, आप आराम से इनका पैसिव बना सकते हैं। ठीक है, अब हम देखते हैं कोई IMPERATIVE सेंटेंस अगर हमको बनाना है तो एक IMPERATIVE सेंटेंस का पैसिव हम कैसे बना सकते हैं। बहुत आसान है बच्चों, जो भी बच्चे IMPERATIVE सेंटेंस को समझते हैं उन्हें याद होगा कि एक IMPERATIVE sentence generally main verb से शुरू होता है। कहाँ शुरू होता है? मेन वर्ब से शुरू होता है। जैसे कोई कहे गो देयर, ठीक है, तो ये आपका IMPERATIVE है। या फिर कोई सेंटेंस आपका प्लीज से या काइंडली से शुरू होता है तो वो आपका IMPERATIVE होता है। कोई सेंटेंस अगर डोंट या नेवर से शुरू होता है और लास्ट में फुल स्टॉप है और मना करने का भाव है, वो IMPERATIVE है। कोई सेंटेंस अगर लेट से शुरू होता है, लास्ट में फुल स्टॉप है, वो IMPERATIVE होता है। ठीक है, तो सबसे पहले हमको ये देखना होगा, बहुत आसान है, आपके एग्जाम के लेवल पे मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि मेरा टारगेट इस समय टेट वगैरह के एग्जाम से, इसलिए स्पीड में थोड़ी सी अपनी फास्ट रख रहा हूँ ताकि आप कम समय में बेहतर कर सकते हैं। तो मान लीजिए उन्होंने दे दिया गो देयर, ठीक है, आपको पहले ये समझना होगा कि इस IMPERATIVE सेंटेंस का भाव क्या है। तो अगर आपको लगता हो कि ACTIVE VOICE में भाव आदेश का है तो कुछ नहीं करना है, PASSIVE VOICE में आप क्या ले लीजिएगा, you are ordered to plus sentence. ठीक है, अगर आपको लगता है कि ACTIVE VOICE में वाक्य जो है वो आदेश का भाव न लेकर के वो सलाह का भाव लेता है, तो कर लेंगे अपना, क्या हो जाएगा वो, यू आर क्या हो जाएगा, एडवाइज्ड हो जाएगा। You are advised to plus जो सेंटेंस है उतार दीजिए आप। अगर मान लीजिए उसमें सलाह न होकर के प्रार्थना दी गई हो, ठीक है, प्रार्थना का भाव रिक्वेस्ट किया जा रहा हो, तो फिर से क्या ले लेंगे आप, यू आर रिक्वेस्टेड टू, समझ रहे होंगे, you are requested to plus sentence. जो प्लीज या काइंडली होगा उसे क्या कर दीजिएगा, हटा दीजिएगा, क्योंकि वो सिंबल है रिक्वेस्ट का और आपने यहाँ रिक्वेस्ट ले लिया। मान लीजिए आपको मना किया जा रहा है, यानी मना करने का भाव आपका है, तो क्या ले लीजिएगा, you are forbade to plus sentence, ठीक है। और अगर आप ये लेंगे, फॉरबेड का प्रयोग करेंगे तो फिर डू नॉट या नेवर को क्या कर दीजिएगा, हटा दीजिएगा। और अगर नेवर है तो लास्ट में एवर भी जोड़ सकते हैं, लेकिन बनाना तो है नहीं आपको, वहां दिया जाएगा। पहले इन चार पे हम करके देखते हैं बच्चों। एक सेंटेंस हमने ले लिया, अभी हमने क्या लिया था, गो देयर. आपको पता है ये क्या है, एक मतलब ऐसा स्टेटमेंट है जिसमें आप किसी को आदेश दे रहे हैं। तो अगर आदेश दे रहे हैं तो कुछ भी नहीं करना है, यू आर ऑर्डर्ड टू, और पूरा उतार दीजिए बिना बदले, टू गो देयर, हो गया। मान लीजिए किसी ने कहा लेट मी गो, ठीक है। अब मान लीजिए आप इसे एक रिक्वेस्ट के रूप में ले रहे हैं, तो जनरली इसको और भी हम तरीके से कर सकते हैं, लेकिन अभी बाद में देखेंगे। पहले जनरली करें, you are requested to let me go हो जाएगा, बिल्कुल आसान बच्चों, ठीक है। यानी जहां जैसा भाव हो वैसा। मान लीजिए किसी ने आपसे कहा प्लीज गो देयर, अब तो आपको पता है कि क्या है, ये रिक्वेस्ट है, तो क्या हो जाएगा, यू आर रिक्वेस्टेड टू, पूरा उतार दीजिए, गो देयर हो जाएगा, है ना। मान लीजिए ऐसा भाव न होकर के कोई ऐसा वाक्य आपको दे दिया जाए, एक मिनट बस, जैसे किसी ने कहा आपसे डोंट गो देयर, अभी मना किया जा रहा है ना, तो आप क्या ले लें, यू आर फॉरबेड टू ले लिया, और चूंकि फॉरबेड ले लिया है ना तो डोंट हट जाएगा, you are forbade to go there. आप इसे और भी तरीकों से कर सकते हैं, लेकिन अभी हमें जरूरत है थोड़ा बहुत समझने की ताकि एग्जाम्स में हमको मदद मिल सके, ठीक है। मान लीजिए किसी ने कहा आपसे नेवर गो देयर, तो आपने क्या ले लिया, you are forbade to go there, और चूंकि नेवर है ना तो लास्ट में एक शब्द जोड़ सकते हैं आप, एवर जोड़ सकते हैं, ऐसे कर। अब हम अपने बहुत इंपॉर्टेंट बिंदु पे आ रहे हैं जो सेंटेंसेस अक्सर एग्जाम्स में दिए जाते हैं। किसी ने आपसे कहा लेट मी डू दिस, ध्यान से करिएगा बच्चों इसको। आप देख रहे हैं यहाँ दो ऑब्जेक्ट्स हैं, मी भी है और दिस वर्क भी है, है ना। तो आप जब इसका पैसिव बनाएं तो क्या कर लें, लेट ले लें, फिर दूसरे ऑब्जेक्ट को पहले कर लें, ये जो ऑब्जेक्ट है ना पहले कर लें इसे, let this work, let दिस वर्क, और क्या जोड़ेंगे लेट के बाद? बी जोड़ देंगे, है ना, मॉडल की तरह बी, क्योंकि लेट बराबर शुड होता है जनरली। तो लेट दिस वर्क बी और वर्क की थर्ड फॉर्म हो जाएगी डन। बाई वगैरह यहाँ लेने की कोई बहुत आवश्यकता नहीं है, लेना चाहें तो आप बाई मी ले सकते हैं। एक और एग्जाम्पल करके देखते हैं। लेट हिम रीड बुक्स, तो कर लेंगे आप ना, अपने इस कोशिश करें, सोचें मैं क्या लिखूंगा। सबसे पहले मैं क्या लिखूंगा, लेट लिखूंगा, क्योंकि यहाँ ऑब्जेक्ट्स है ना, तो लेट बुक्स हो गया। लेट बुक्स क्या जोड़ेंगे, बी, वर्ब की कौन सी फॉर्म, रेड, और फिर बाई अगर लेना चाहते हैं तो बाई हिम आ जाएगा। इस तरह आप वो सेंटेंसेस कर लें जो आपके एग्जाम्स में दिए जाते हैं। अब चलिए करके दिखाएं अपने से, देखें। लेट देम सेंड मैसेजेस। कोशिश करें बच्चों, क्या सोच रहे होंगे आप, सबसे पहले क्या लेना चाहेंगे, सबसे पहले क्या लेंगे आप, लेट लेंगे। फिर हमारे पास दो दो ऑब्जेक्ट्स है ना, देम और मैसेजेस। भाई लेट देम ये आपका ऑब्जेक्ट तो है ही, और क्या भेजेंगे वो मैसेज, ये भी ऑब्जेक्ट है। तो सबसे पहले दूसरा ऑब्जेक्ट समझ में आ गया होगा, मैसेजेस हो जाएगा। क्या जोड़ेंगे आप, बी जोड़ेंगे, वर्ब की थर्ड फॉर्म ले लेंगे, सेंट, और अगर आप चाहें तो बाई देम। ये बहुत बढ़िया एग्जाम्पल बच्चों जो ज्यादातर एग्जाम्स में आपको दिया जाता है। तो ये जो आपका सेशन है पार्ट सेकंड का, वो जरूर ही अच्छा लगा होगा। छोटी छोटी चीजें जो आपको INTERROGATIVE और IMPERATIVE में दी जाती हैं वो मैंने यहाँ पर आपको समझाने की कोशिश की है, जिसमें आप जरूर तैयार कर लीजिएगा जो सेंटेंसेस हु से दिए जाते हैं, जो सेंटेंसेस हुम से दिए जाते हैं, जो सेंटेंसेस व्हाट से दिए जाते हैं, जो सेंटेंसेस विच से दिए जाते हैं, जो सेंटेंसेस वाई से या वेयर से या व्हेन से या हाउ से दिए जाते हैं, जो सेंटेंसेस हेल्पिंग वर्ब से शुरू होते हैं, और IMPERATIVE sentences को अच्छे से देखेंगे तो ये आपको समझ में आएगा। ये एक पोर्शन में आज मैंने आपको देने की कोशिश की है। अगर कहीं भी आपको दिक्कत है ना, दोबारा देखेंगे तो आपको बेहतर समझ में, उसके बावजूद दिक्कत है तो आप मेरी जो मेरी फेसबुक आईडी है संतोष श्रीवास्तव के नाम से, उस पर आप मैसेंजर के थ्रू मेरे से बात कर सकते हैं। अगर आप व्हाट्सएप नंबर मेरा लेना चाहें तो ये नंबर ले सकते हैं आप मेरा, इस पे आप मुझको अपनी जो आपकी प्रॉब्लम्स हैं शेयर कर सकते हैं कि हाँ यहाँ पे सर आपको प्रॉब्लम है, तो फिर मैं निश्चित ही आपको आपकी हेल्प करने की कोशिश करूँ। ठीक है, चलिए बच्चों, let's now depart from one another. एक दूसरे से अलग होते हैं, लेकिन अलग कभी होते नहीं हैं, क्योंकि ये जो हमारा आपका रिलेशन है वो हमेशा बना रहेगा। आज के लिए अलग होते हैं ताकि आप बेहतर प्रिपरेशन कर सकते हो। थैंक यू, हमेशा खुश रहें।